पुलिस की कारेश शेली पर भढ़के परीजन 35 दिन से लड़की को नहीं खुच पाई पुलिस मौरानिपुर थैसिर क्षेत्र के थाना तोड़ी फत्यपुर के गाउं में रहने वाले दरजनों लोगों के द्वारा आज एक जुठ होते हुए पुलिस क्षेत्र अधिकारी कारड़ाले पहुचे जहां प्रदर्शन करते हुए नया दिलाने की मांगी गई जानकारी के मताबिक थाना तोड़ी फत्यपुर के एक गाउं में रहने वाले व्यक्ति के द्वारा थाना तोड़ी फत्यपुर में 12 अप्रेल 2023 को प्रातना पत्र दे कर अफगत कराया गया था कि उसकी नावालिक पुत्री को गाउं के ही कुछ यवाकों के द्वारा बहला फुसला कर अपने साथ ले जाया गया है तो वहीं पुलिस ने तहरीर के आधार पर धारा 366 में मामला दर्ज कर कारूनी का रिवाही शुरू कर दी थी लेकिन आज दरजनों की संख्या में एक जुट हुए परिजन एवं महले वासियों को पुलिष शेत्रादिकारी का रख्याले पर पहुंशते हुए मामले में थाना पुलिस के द्वारा ला परवाही बरत ने इवं डिल को इससाथ ही लोगों ने जल्द से जल्द मामले में लड़की को बरामाद करने की भी मांगी तो वहीं पुलिस शेत्रादिकारी ने शिकायत करताओं को मामले को लेकर जल्द ठोजकार रवाही का शासन दिया हम क्या पता है किस बास से नहीं हो रही किस बास से हम माहरानी पूर में घूम गव्याएं और जहां में भी वह रषक्षु शक्कार अपकी तरफ से क्या चाहते हैं गालण वाइस चाहते हैं कि लड़का लड़की दोनों बेस हो जाङए जे आप लोग जो इतने सारे लोग एकष्टे होके यहां पर आये हैं क्या समस्या लेकर आई हैं लड़की का मैटर है क्या लड़की को भगा लेगा ना विकास कब की लाज है और कैसे का हुगा हो आप बारा तारी खुलेगे अभी तक क्या हुगे क्या कोई सुनाई नी वह आप इंस को कहना है भाड पुलस को जो कहना है आपकह जाएगी तरा कि आती नहीं है ना किसी को फकर यह को आजी करती है पुलेटाई बोलते हैं घरकन को क्या करें जाकारें की घरको लाग की लड़का डू पई एशनी मेelinूरकी को बला अप मौरानिपोर से भूपे निर्सिंग परिहार के साथ नेहा श्रिवास की रिपोर्ट बुंदिल खंचले न्यूज छासी